हमारे poco m2 Pro यानी एम आई एट ऑल डिवाइस के लिए एक बार फिर से MEMEUi Lite एडिशन का एक अदर अपडेट आ चुका है, जो कि हमारा हॉट फिक्स है और ये हमारे स्टेबल 14.0.2 के ऊपर रन कर रहा है। जहाँ पे आपको क्या कुछ चीज़ें देखने को मिलती है किस तरीके से वो मैं आपको बताऊंगा। और हॉट फिक्स है यानी ज़्यादा चेंज रहेगा नहीं, बट फिर भी Performance बॉक्स बाकी ज़्यादा चीज़ें आपको पता चलेगी। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करेगा और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए रेगुलर तो आप मेरे दोनों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और हाँ, इसके वीडियो बहुत कम इसलिए आ रहे हैं क्योंकि रिसेंटली मैंने तीन चार रोम इसके ट्राई किए हैं और सभी में मुझे बहुत ज़्यादा बग और कमियाँ देखने को मिली, जिसकी वजह से वो सारे वीडियो मैं नहीं दे पाया। इसलिए आपको लग रहा होगा भाई काफ़ी टाइम से अपडेट नहीं आया। मैंने भाई अभी जो ट्राई किया था इसका, जो कि स्पार्क ओएस था, काफ़ी बेकार लगा मुझे, चेरिश ओएस उतना अच्छा नहीं लगा और एक दो और मैंने ट्राई किया जिसमें बग्स देखने को मिले, तो मैंने वीडियो दिया नहीं क्योंकि यूज ही करने लायक नहीं है तो वीडियो देखे फ़ायदा ही क्या है। लेकिन ये यूज करने लायक लगा है, बट स्टिल थोड़े बहुत इशूज भी हैं जो कि आपको पता चलेगा। सबसे पहले आप देखो यहाँ पे Monet इफेक्ट दिखाई देता है जो कि मुझे अच्छा लगता है। और इस तरीके से आप देखो लाइनिंग देखने को मिली ना, जो कि अलग अलग कैटेगरी बनाई गई है, जो कि सही नज़र आता है। माई डिवाइस के अंदर आपको दिखाई देता है MEMEUi Lite 2.0, MIUI 14 A12 जो कि स्मूथ यहाँ पे लिखा गया है। ऑफिशियल अपडेट, स्टोरेज का डिजाइन थोड़ा चेंज कर दिया गया है जो कि देखने में काफ़ी सही लगता है। बाकी डिवाइस नेम आपको मिलेगा जो कि कोड नेम हमारा एम आई एट ऑल है और हमारे मेंटेनर का नेम दिखाई देगा। यहाँ पे डिटेल एंड इन्फो में आपको एंड्रॉयड 12 और 2 मंथ का सिक्योरिटी पैच 14.0.3 के शाओमी you पे ये रन कर रहा है। प्रीफ का कर्नल आपको देखने को मिल जाता है। स्मूथनेस ओवरऑल मुझे काफ़ी सही लगी, इसमें कोई भी कमी मैं कहूँ कि नहीं है, अच्छा है। यहाँ पे आपको मल्टी लैंग्वेज सपोर्ट देखने को मिल जाता है जो कि आप जो भी चाहो वो यूज कर सकते हो। यहाँ पे आपको देखने को मिलता है floating window, memory extension, kid space, light, video tool box की और सेकेंड स्पेस वगैरह। और यहाँ पे आपका साइड बार तो वर्किंग रहेगा, लेकिन एंड्रॉयड 12 पे होने की वजह से वन टाइम में वन ही आपका जो फ्लोटिंग विंडो जो यहाँ पे काम करने वाला है, तो दो फ्लोटिंग विंडो आप यहाँ पे यूज नहीं कर सकते। इसके बाद बैटरी के अंदर आपको स्क्रीन ऑन टाइमिंग का बेनिफिट है जो देखने को मिल जाता है, जो कि आजकल यहाँ पे रिमूव किया जा रहा है। प्लस में यहाँ पे आपको देखने को मिलता है रिवर्स वायरलेस चार्जिंग, जो कि हमारे किसी काम का नहीं होता। यहीं पे आपको सिक्योरिटी चैनल का फीचर्स मिल जाता है और ऐप्स लॉक, फिंगरप्रिंट वगैरह आपका जो वर्किंग है, फेस अनलॉकिंग वगैरह। होम स्क्रीन में आपको वही एडवांस वाला लॉन्चर मिल जाता है, जहां पे कुछ एक्स्ट्रा ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे कि double tap, new unlocking animation, fill cell of uninstalled app वगैरह है, रो एंड कॉलम आपको मिल जाता है, Monet सर्च इंजन मिल जाता है। यहाँ पे आपको मिलता है सर्च बार ब्लर, जो कि ए ट्वेल्व के ऊपर वाले पे काम करेगा। फोल्डर के अंदर अलग अलग इफेक्ट्स आपको देखने को मिलते हैं, आउटलाइन देखने को मिलेगा और यहाँ पे आईफोन वाला स्टाइल डाल सकते हो। और रिसेंट का जो क्लीन का बटन है उसे मैंने रिमूव कर दिया, जैसे कि आप देखो यहाँ पे कोई भी बटन नज़र नहीं आ रहा। और हाँ, ये स्मूथली यहाँ पे काम कर जाता है, तो मुझे इससे रिलेटेड कोई खास शिकायत नहीं है, अच्छा लगा मुझे।
अनदर बैक आने के बाद आपको देखने को मिल जाता है जो कि है हमारा यहाँ पे नोटिफिकेशन एरिया, जहाँ पे ज़्यादा कुछ चेंज नहीं है, सब कुछ वही पहले जैसा ही आपको देखने को मिलता है, जो कि आपको यहाँ पे सिमिलर चीज़ें जो नज़र आती है। वहीं पे साउंड का प्रोफाइल में सारे ऑप्शन आपके वर्किंग है, हैप्टिक थोड़ा बढ़ा सकते हो। डिस्प्ले के अंदर डार्क मोड आपका काम करता है और डार्क मोड जब आप यूज करोगे तब यहाँ पे इसके जो लुक्स हैं थोड़े और अलग दिखाई देते हैं, जो कि लाइनिंग वाले अच्छे फील देते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे रीडिंग मोड देखने को मिल जाता है, एक्स्ट्रा डीम का ऑप्शन है, डीपीआई का है और बाकी वही कॉमन ऑप्शन। और ये जो ग्लो मोड है ना, आज तक मैंने किसी में वर्किंग देखा ही नहीं है, इस ऑप्शन का होना और ना होने के बराबर है। जैसे कि आप देखो अचानक से ऑफ भी हो जाता है। ऑलवेज ऑन का नाम दिया गया है बट ऑलवेज ऑन हमारा डिस्प्ले सपोर्ट नहीं करता, इसलिए इस फीचर्स को रिमूव किया गया है, बट ऑप्शन स्टिल अवेलेबल है, तो भाई इसे इग्नोर करना, ठीक है। उसके बाद बाकी वही सारे कॉमन ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। अनदर यहाँ पे आपको मिल जाता है वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन, जिसमें आपको कुछ वॉलपेपर्स मिलते हैं जो कि आप यूज कर सकते हो या फिर आप भाई अलग से डाल लो, जो कि आपकी अपनी पसंद होगी। तो यही सिंपल सा कस्टमाइजेशन थोड़े डिफरेंट लुक में आपको नज़र आता है और ज़्यादा कुछ यहाँ पे चेंज है नहीं। बाकी हम आते हैं यहाँ पे डिफ़ॉल्ट कैमरे के ऊपर, तो यहाँ पे आपको Leica का कैमरा देखने को मिलता है, जो कि हमारा प्रॉपर वर्किंग है, चाहे वो आपका पोर्ट्रेट हो या फिर आपका जो वीडियो हो या फिर बाकी अदर ऑप्शंस वगैरह हो। तो ये मुझे सही लगा। और यहाँ पे आपको हल्का फुल्का स्लो इसलिए लग रहा होगा क्योंकि मेरा फोर जी वाला डिवाइस है जिसके वजह से। और आप देखो इसके डिफ़ॉल्ट आइकन आपको Monet रूप में चेंज नज़र आ रहे होंगे, तो ये बाय डिफ़ॉल्ट Monet एक्टिवेटेड रहता है आइकन के ऊपर। और यहाँ पे डबल एक्सेल का ऑप्शन मिल जाता है। और सिक्योरिटी देखो और गैलरी देखो, जहाँ पे मैंने आइकन को चेंज कर रखा है, क्योंकि यहाँ पे सुपर आइकन आपका वर्किंग है, पेड वाले आइकन भी आप यहाँ पे यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आता, तो ये बेनिफिट आपको यहाँ पे मिलेगा। इसके बाद कंट्रोल सेंटर थोड़ा डिफरेंट तरीके से मॉडिफाइड है, जो कि आपने लास्ट टाइम भी देखा था नॉर्मल लाइट एडिशन के ऊपर, जो कि ये हॉट फिक्स वगैरह है। तो यहाँ पे आपको भाई देखने को मिल जाता है आपका भाई वही वाईफाई वगैरह, म्यूजिक कंट्रोल और या स्मार्ट हब वगैरह देखने को मिलेंगे, जो कि आप यहाँ से यूज कर सकते हो और मुझे ये काफ़ी सही भी लगा है। इसके बाद बात करते हैं इसके Performance रिजल्ट का कि क्या कुछ कैसे देखने को मिलता है। तो बाय डिफ़ॉल्ट जो अनटूटू स्कोर है वो मुझे काफ़ी सही लगा है। उसके बाद यहाँ पे चार्जिंग भी मुझे ठीक लगा, प्लस में गीकबेंच टॉप नॉच का रिजल्ट शो कर देता है। हंड्रेड पे डालने के बाद ये भी काफ़ी बेहतरीन रिजल्ट शो करता है, जो कि एक लाख नवासी हज़ार आपको मैक्स और मिनिमम यहाँ पे एक लाख छियासठ हज़ार देखने को मिल जाता है। और नो सीपीयू टोटल है, जो कि अच्छा है। यहाँ पे अगर आप बीजीएमआई प्ले करते हो तो डिफ़ॉल्ट सेटिंग मिलता है, कोई भी एक्स्ट्रा अनलॉक नहीं है, क्योंकि बीजीएमआई ने ऑफिशियली 90 एफपीएस को ब्लॉक कर दिया है, जिसके वजह से अभी यहाँ पे सेटिंग काम नहीं कर रही। बट don't worry, आप मॉड्यूल डाल के अनलॉक कर सकते हो, 90 नहीं 60 तक तो चला जाएगा। और साथ ही साथ भाई ये by default in future add भी हो जाएगा, बट स्टिल थोड़े दिन आपको एडजस्ट करना पड़ेगा। और अगर आप पबजी प्लेयर हो तो भाई वहाँ पे आपका 90 अनलॉक देखने को मिलता है। बट आपको भाई ये तो 60 का डिस्प्ले 90 कैसे काम करेगा, तो आप ओल्डर व्यूअर हो तो आपको ऑलरेडी पता चल गया होगा। अदरवाइज ये सिर्फ अनलॉक किया जाता है ताकि आपका जो प्रोसेसर है ना उससे थोड़ा बेटर एफपीएस आपको निकाल के दे आपके फ़ोन के अंदर, बस और कुछ नहीं है। ऐसा नहीं कि भाई आपका 90 यहाँ पे शो कर दिया तो आपको 90 ही देखने को मिलेगा। ये बस अनलॉक कर देता है फीचर्स को ताकि एफपीएस थोड़ा और बेटर हो सके डिफॉल्ट वाले एफपीएस के कंपेरिजन में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपका है जो कि 66 बैटरी ड्रॉप। मॉर्निंग में जब मैं चेक करता हूँ तो आता है ये 65, यानी 66 से 65 ओनली ऑन 1% का फुल नाइट में बैटरी ड्रॉप हुआ है, जो कि काफ़ी सही लगा मुझे, जो कि आपको भी पसंद आएगा। कैमरा हमारा वर्किंग है, फोटो स्टोरेज आपको अनलॉक मिलता है, तो जितना चाहो उतना आप यहाँ पे अपलोड वगैरह कर सकते हो। एल वन का सपोर्ट भी आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे कमी लगी मुझे वो है डिवाइस सर्टिफिकेशन की, जो कि बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे मुझे सर्टिफाइड देखने को नहीं मिला। तो अगर आपका सर्टिफाइड रहता है तो कमेंट करना, मैं पिन कर दूंगा, बट मुझे नहीं लगता कि ये बाय डिफ़ॉल्ट फिक्स है। अगर हुआ तो आप बताना, मैं पिन कर दूंगा ताकि बाकी अदर यूजर्स को भी पता चल सके, ठीक है। बाकी यहाँ पे और ज़्यादा कुछ दिखाई नहीं देता। और हाँ, इसका जो बूट एनिमेशन है ना, वो पहले आपने देखा होगा तो पता होगा, अदरवाइज मैं आपको बूट एनिमेशन दिखाता हूँ, मुझे काफ़ी सही लगा था। और हाँ, यहाँ पे आपका वॉल्यूम पैनल जो है वो आपको देखने को मिलता है थोड़ा इस तरीके से, और एडवांस पावर मेनू भी आपको यहाँ पे नज़र आ जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो बूट एनिमेशन जो कि काफ़ी अच्छा है, और लास्ट टाइम भी यही सेम बूट एनिमेशन हमें देखने को मिला था। और रोम मेरे तरफ से रिकमेंडेड है, आप ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हो। और हाँ, इसके साथ एक टी डॉलर पे भी रिकमेंडेड किया गया है, वही टी डॉलर पे आपको यूज करना है अगर आप इस रोम को फ्लैश करना चाहते हो अपने फ़ोन के अंदर। और अदर टी डॉलर पे आप यूज करते हो फ्लैशिंग के लिए तो मैं भी आपको कुछ इशूज़ देखने को मिलेंगे। Download Link प्लस आपको टी डॉलर पे मिल जाएगा, जिसे आप डाउनलोड करके अपने फ़ोन के अंदर डाल के फ्लैश कर सकते हो। और फ्लैशिंग गाइड भी मैंने आपको पहले ही बता रखा है, बट आप चाहो तो फ्लैशिंग गाइड भी है जो देख लेना अगर नहीं पता है तो, और फॉलो करके आप इसे इंस्टॉल कर लेना अपने फ़ोन के अंदर। आपका क्या है ओपिनियन है इसके बारे में कमेंट जरूर करना। और हाँ, एक चीज़ और मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि यहाँ पे आपको जो विजेट सपोर्ट मिलता है ना, ये अभी ओल्ड वाला इसलिए क्योंकि यहाँ पे वाईफाई मेरा ऑफ है, लेकिन जब आपका वाईफाई कनेक्ट होगा तो यहाँ पे जो विजेट्स प्रीव्यू देखने को मिलता है ना, वो नॉर्मल वाला है, जैसे कि आपको Xiaomi EU में देखने को मिलता है ना वही। क्योंकि आप देखो कि यहाँ पे विजेट्स है जो आपको नॉर्मली दिखाई देते हैं अप्लाई हुए हुए, और भाई अभी ये जो ऑफ हो गया है क्योंकि भाई अभी जस्ट कनेक्ट हुआ है, तो इंटरनेट कनेक्शन रहता है तभी जाके आपका प्रीव्यू नज़र आता है, लेकिन वो सिंपल सा Xiaomi EU का ही रहेगा, तो ज़्यादा विजेट सपोर्ट यहाँ पे नहीं है, बट सुपर आइकन वगैरह मिल जाते हैं। सो बाय।